Assalamu alaikum everyone. I am here with another lecture. My lecture number is 2 for class 10th, जिसमें हम लोग unit number 10 gaseous exchange के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। In my first lecture of this subject मैंने आपको बताया था about the introduction of gaseous exchange, जिसमें मैंने आपको डिफरेंट टर्म्स के बारे में रिवाइज़ करवाया था, जिसमें सेलुलर रिस्पायरेशन, Gaseous Exchange और एरोबिक रेस्पिरेशन, ब्रीथिंग जैसे टर्म्स के बारे में हमने बात की थी। आज हम लोग बात करने वाले हैं Gaseous Exchange in Plants। अभी तक जो जनरली हमें बचपन में पढ़ाया जाता है, जो जनरली हमारी बचपन से अंडरस्टैंडिंग है, वो क्या है कि ह्यूमन बीइंग्स, एनिमल्स को सर्वाइवल के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। ह्यूमन बीइंग्स और animals through the process of breathing अपनी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन को इनहेल करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को अपनी बॉडी से खारिज करते हैं through the process of exhalation. और प्लांट्स के बारे में हमने ऑपोजिट पढ़ा हुआ है कि प्लांट्स को सर्वाइवल के लिए कार्बन डाइऑक्साइड इनहेल करनी पड़ती है, अपनी बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब करनी पड़ती है और वो ऑक्सीजन रिलीज़ करते हैं। तो ये लेकिन दो ऑपोजिट प्रोसेसेस हैं। हम जब अपनी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की डिमांड को देखते हैं, कब ज़रूरत होती है हमारी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की, जब एरोबिक रेस्पिरेशन का काम चल रहा होता है, मतलब जब रेस्पिरेशन हो रही है, तो उसी लिए हम लोग ब्रीथिंग प्रोसेस करते हैं और ऑक्सीजन को अपनी बॉडी के अंदर इनहेल करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करते हैं। In the case of plants, जो हम लोग ये देखते हैं कि प्लांट्स अपनी बॉडी के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड को अब्जॉर्ब करते हैं और रिलीज़ करते हैं बदले में ऑक्सीजन को, तो वो एक ऑपोजिट प्रोसेस है। That process is called as photosynthesis. Photosynthesis का मतलब क्या है कि सनलाइट को यूज़ करते हुए, सिंपल इनऑर्गेनिक रॉ मटेरियल्स को यूज़ करते हुए जब प्लांट्स फूड को प्रिपेयर करते हैं, तो वो प्रोसेस था फोटोसिंथेसिस का, जिसके अंदर फूड को प्रिपेयर किया जाता है। और ये प्रोसेस है रेस्पिरेशन का, जिसके अंदर फूड जो हम लोग खाते हैं उसको ब्रेक डाउन किया जाता है। तो these are the two opposite processes. एक के अंदर जब फूड को प्रिपेयर किया जाता है तो ऑब्वियसली उसके जो अंदर जो डिफरेंट बॉन्ड्स बनते हैं उनके अंदर एनर्जी को स्टोर किया जाता है। और जब फूड को ब्रेक करने की बात होती है तो फूड के अंदर जो बॉन्ड्स बने हुए हैं उनको ब्रेक करके उनसे एनर्जी रिलीज़ करने की बात होती है। हम जब प्लांट्स में देखते हैं तो प्लांट्स के अंदर एक्चुअली दोनों प्रोसेसेस चल रहे होते हैं, respiration as well as photosynthesis, दोनों प्रोसेसेस साइड बाय साइड चल रहे होते हैं, चाहे डे टाइम है चाहे नाइट टाइम है। डे टाइम में हमें ये पता है कि फोटोसिंथेसिस का जो प्रोसेस है प्लांट्स के अंदर वो सिर्फ डे टाइम में ही होता है। ये सिर्फ सनलाइट, इसको सनलाइट की ज़रूरत होती है, जिसकी वजह से ये सिर्फ जो है डे लाइट में हो सकता है, यानी कि डे टाइम में हो सकता है। अगर हम लोग देखते हैं रेस्पिरेशन को, रेस्पिरेशन भी प्लांट्स के अंदर हो रही है। हम सिर्फ प्लांट्स की बात कर रहे हैं, ह्यूमन बींग्स या एनिमल्स के अंदर सिर्फ रेस्पिरेशन का प्रोसेस होता है, उनके अंदर फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस नहीं होता। तो रेस्पिरेशन जो है डे और नाइट, जब जब हमारे बॉडी को एनर्जी की ज़रूरत है, यानी 24 घंटे ये रेस्पिरेशन का प्रोसेस चल रहा है। अगर फोटोसिंथेसिस की बात करते हैं तो यहाँ पे ऑक्सीजन रिलीज़ होती है और यहाँ पे ऑक्सीजन जो है अब्जॉर्ब होती है। रेस्पिरेशन के लिए ऑक्सीजन का होना ज़रूरी है। ऑक्सीजन की मदद से ही हम लोग फूड के अंदर जो बॉन्ड्स प्रेजेंट हैं उनको ब्रेक डाउन करके उनसे एनर्जी हासिल कर सकते हैं। जबकि फोटोसिंथेसिस में ऑक्सीजन रिलीज़ होती है, कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए होती है। ऑक्सीजन जब फूड प्रिपेयर होता है प्लांट्स की बॉडी के अंदर तो तब ऑक्सीजन भी रिलीज़ होती है एज अ गैस। और यहाँ पे carbon dioxide during the process of photosynthesis it is absorbed, और यहाँ पे carbon dioxide during the process of photosynthesis it is released. ये मैं सिर्फ प्लांट्स की बॉडी के अंदर बात कर रही हूँ, प्लांट्स के अंदर भी ऑक्सीजन अब्जॉर्ब होती है और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ होती है, जैसे कि ह्यूमन बींग्स के अंदर, एनिमल्स के अंदर काम हो रहा होता है। तो अब बात यह है कि अगर प्लांट्स के अंदर फोटोसिंथेसिस हो रही है, हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि प्लांट्स जो हैं ऑक्सीजन को रिलीज़ करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को अब्जॉर्ब करते हैं, तो ये तो एक नई चीज़ आ गई कि रेस्पिरेशन भी प्लांट्स के अंदर हो रही है। तो ऑब्वियसली प्लांट्स अगर एक तरफ फूड प्रिपेयर कर रहे हैं तो दूसरी तरफ उनको एनर्जी भी चाहिए। तो उस एनर्जी को किस तरह से हासिल करेंगे? Through the process of respiration. Respiration में क्या है कि दोनों processes side by side plants की बॉडीज़ के अंदर अपने अपने स्पेसिफिक पार्ट्स में चल रहे हैं। जितनी ऑक्सीजन की ज़रूरत होगी, जितनी ऑक्सीजन यहाँ पे रिलीज़ हो रही है वो ज़्यादा अमाउंट में होगी, ऑक्सीजन जो अब्जॉर्ब करनी है प्लांट्स ने वो कम अमाउंट में होगी। तो एज रिज़ल्ट ओवरऑल हम ये कहते हैं कि ऑक्सीजन रिलीज़ हो रही है, क्योंकि फोटोसिंथेसिस के अंदर as compare to respiration oxygen ज़्यादा रिलीज़ होती है as compare to the demand of oxygen in respiration. Similarly जो कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे रिलीज़ हो रही होती है वही कार्बन डाइऑक्साइड प्लस हमारी एटमॉस्फेयर में से कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट्स जो है अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेते हैं फोटोसिंथेसिस के लिए, और इसीलिए हम लोग ओवरऑल ये कहते हैं कि प्लांट्स कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करते हैं। अब बचपन से आप लोगों ने ये भी सुना होगा कि रात के टाइम दरख्तों के पास नहीं जाना चाहिए। वो उसकी वजह क्या है कि रात के टाइम जब ये फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस टोटली रात के टाइम ख़त्म हो चुका है, सनलाइट नहीं है, ये सिर्फ डे टाइम में हो सकता है सनलाइट की मौजूदगी में, अब नाइट टाइम है तो फोटोसिंथेसिस स्टॉप हो गई, पीछे क्या चल रहा है? सिर्फ रेस्पिरेशन। तो रेस्पिरेशन में क्या है कि प्लांट्स ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब करेंगे अब अपनी सराउंडिंग में से। पहले तो वो अपनी ही ऑक्सीजन जो बॉडी के अंदर बन रही थी उसी को यूज़ कर लेते थे और बकाया ऑक्सीजन रिलीज़ कर देते थे, तो इसीलिए उनको अब एटमॉस्फेयर से ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं थी during day time. But during night time अब क्योंकि अपने उनकी बॉडी के अंदर फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस स्टॉप हो चुका है, अब उनको चाहिए ऑक्सीजन जो कि वो अपने इर्द गिर्द अपने सराउंडिंग से हासिल करेंगे, जिसके और बदले में जो कार्बन डाइऑक्साइड पहले तो वह बॉडी के अंदर ही एब्जॉर्ब हो जाती थी, रिलीज़ नहीं थे करते प्लांट्स, लेकिन रात के टाइम वो रिलीज़ करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि कोई भी ह्यूमन बीइंग अगर उस वक्त प्लांट्स के करीब है तो उसके उसके लिए ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, because oxygen is being absorb by the plants, और वहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड की अमाउंट ज़्यादा हो जाती है प्लांट्स के इर्द गिर्द रात के टाइम में। तो that is why it is suggested कि रात के टाइम में आप प्लांट्स के नज़दीक मत जाएँ।
अब हम लोग पढ़ेंगे डिटेल में वो मुख्तलिफ़ ऑर्गन्स प्लांट्स के। हम लोग अगर एनिमल्स की बात करते हैं, हम लोग अगर ह्यूमन बींग्स की बात करते हैं तो हमारा अपने बारे में तो हमारा कॉन्सेप्ट काफ़ी हद तक क्लियर होगा कि हमारे पास स्पेशलाइज्ड कौन सा ब्रीथिंग और ऑर्गन्स हैं जो कि ब्रीथिंग प्रोसेस में इन्वॉल्व हैं, जिसमें लंग्स हैं, नॉस्ट्रल्स हैं, ट्रैकिया है, जहाँ से ऑक्सीजन और लंग लंग्स के अंदर किस तरह से गैसेस जो हैं वो एक्सचेंज होती हैं between the body and the air. अब हम लोग प्लांट्स के बारे में पढ़ते हैं कि प्लांट्स के अंदर वो कौन कौन से इंपॉर्टेंट ऑर्गेन्स हैं या कौन से इंपॉर्टेंट सिस्टम्स हैं जिनकी मदद से Gaseous Exchange हो रहा है प्लांट्स के अंदर। अब प्लांट्स के अंदर तो हमारी तरह नोज़ या इस तरह का कोई भी सिस्टम नहीं है जो कि गैसेस को ट्रांसपोर्ट करे। तो यहाँ पे सबसे पहली चीज़ जो आपने देखनी है कि plants don't have any organs or system for the exchange of gases with the environment. इनके पास कोई भी स्पेशलाइज्ड ऑर्गन्स नहीं है फॉर ब्रीथिंग और फॉर Gaseous Exchange. इसका मतलब क्या हुआ कि अब जब इनके पास कोई स्पेशलाइज्ड ऑर्गन्स ही नहीं है तो इसका मतलब कि इनकी फुल बॉडी जो है, every cell of the plant body वो अपने अंदर ख़ुद Gaseous Exchange करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा एनवायरनमेंट के साथ। यहाँ पे every cell is participating for the process of gaseous exchange, because organ नहीं है कोई भी, जो कि हमारी बॉडी में तो ऑर्गन्स हैं कि जैसे लंग्स के अंदर गैसेज एक्सचेंज हुई, ब्लड के अंदर चली जाती है ऑक्सीजन और ब्लड से निकल के कार्बन डाइऑक्साइड लंग्स के अंदर चली जाती है। जो ऑक्सीजन ब्लड के अंदर गई थी अब वो ब्लड पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट करेगा, हर सेल तक पहुंचाएगा। बट प्लांट्स के अंदर ना ही ब्लड है, ना ही लंग्स हैं, ना ही नॉस्ट्रल्स हैं कि जिसकी मदद से वो लोग गैसेस को एक्सचेंज कर सकें। इस वजह से उनके हर सेल को ख़ुद से पार्टिसिपेट करना पड़ता है in the process of breathing, in the process of gaseous exchange. तो अब हम लोग को मुख्तलिफ हिस्से देख लेते हैं प्लांट्स के जो कि स्पेशलाइज्ड हैं फॉर Gaseous Exchange. सबसे पहले जो हम लोग हिस्सा देखेंगे that is in the leaf and the green stems, यानी कि ग्रीन पोर्शन जो है प्लांट के। तो पहला हमारे पास जो इम्पॉर्टेंट सिस्टम है for the exchange of gases that is stomata. Stomata कहाँ कहाँ पे प्रेजेंट है? In the leaves and in the green stems, यानी कि जो ग्रीन पोर्शंस हैं प्लांट्स के उनके अंदर जो है ये स्टोमेटा प्रेजेंट होते हैं और गैशियस के एक्सचेंज में हेल्प करते हैं। जो Gaseous Exchange है लीव्स के अंदर या ग्रीन स्टेम के अंदर, वो इन स्टोमेटा के थ्रू Gaseous Exchange का प्रोसेस चल रहा है। तो जो इनर सेल्स हैं लीव्स के, जिन्हें हम लोग मीजोफाइल्स भी कहते हैं, और इसके अलावा स्टेम्स जो हैं they have air spaces among them, जो कि हमें हेल्प करती हैं, जो कि प्लांट्स को हेल्प करती हैं in the exchange of gases. अब हम मैं आपको एक दिखाती हूँ from your book figure number 10.1।
अगर आप इसमें यहाँ पे देखते हैं कि this is the inner portion of the leaf, यहाँ पे मीजोफाइल्स हैं, यहाँ पे ये गैप्स प्रेजेंट हैं जहाँ से एयर एंटर होती है और एयर लीव होती है। जब एयर एंटर होगी तो इसके अंदर से गैसेस को एब्जॉर्ब कर लिया कर लिया जाता है सेल्स के अंदर, और जब, और जो सेल्स के अंदर से गैसेस रिलीज़ होती हैं, चाहे वो ऑक्सीजन है या कार्बन डाइऑक्साइड है, वो इधर ट्रांसपोर्ट हो जाती है सेल से और वो मीजोफाइल सेल से होती हुई बाहर निकल जाती है। तो ये पहला मेथड है through which the gases are exchange in the plants. तो फर्स्ट मेथड हमारे पास क्या है? Through the process, through the stomata. अब हम लोग लीफ सेल्स की बात करते हैं। लीफ सेल्स के पास टू सिचुएशन है, इनको दो तरह के सिचुएशंस का सामना करना पड़ता है। पहली सिचुएशन क्या है? ड्यूरिंग डे टाइम, दिन के टाइम में जब सूरज की रोशनी अवेलेबल है तब क्या सिस्टम होता है, let's see. So during the day time जब मीजोफाइल सेल्स हैं लीव्स के, they are carrying out photosynthesis plus respiration. मैंने आपको जिस तरह पहले भी बताया था कि डे टाइम के अंदर फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस भी हो रहा है जो कि सनलाइट की मौजूदगी में होगा, प्लस यहाँ पे रेस्पिरेशन का प्रोसेस भी हो रहा है जो कि डार्क में भी हो सकता है as well as day light में भी हो सकता है। तो during the day time leaves के अंदर दोनों तरह के प्रोसेसेस कैरी आउट हो रहे हैं, फोटोसिंथेसिस भी और एज वेल एज रेस्पिरेशन भी, साइड बाय साइड दोनों प्रोसेसेस कैरी आउट हो रहे हैं। तो फोटोसिंथेसिस के दौरान हमें पता है कि oxygen is produced, oxygen is given out, और हमें पता है कि रेस्पिरेशन के दौरान oxygen is absorbed in the body. तो फोटोसिंथेसिस के दौरान जो ऑक्सीजन प्रोड्यूस हुई थी उसमें से कुछ हिस्सा, जितना भी डिमांड होगी प्लांट्स की, उसी ऑक्सीजन में से ये ऑक्सीजन रेस्पिरेशन के लिए एब्जॉर्ब हो जाएगी, क्योंकि इसमें प्लांट्स को बाहर एनवायरनमेंट से हासिल नहीं करनी पड़ती ऑक्सीजन, क्योंकि उनकी अपनी बॉडी के अंदर ही और उसी सेम पार्ट लीफ में ही ऑक्सीजन प्रोड्यूस हो रही है, तो वही ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है for the process of respiration. Similarly जो कार्बन डाइऑक्साइड है that is released during the process of respiration, इसी कार्बन डाइऑक्साइड को फोटोसिंथेसिस के लिए एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। तो इस तरह से प्लांट्स जो है ड्यूरिंग these processes अपने अंदर ही मौजूद जो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ हुई थी during the process of respiration, उसको एब्जॉर्ब करके फोटोसिंथेसिस के लिए यूज़ कर सकते हैं। However during the night time, अब नाइट टाइम में क्या है, क्योंकि यहाँ पे डे लाइट तो है नहीं है, सन लाइट तो है नहीं है, तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक ही प्रोसेस चल रहा है, that is respiration. यहाँ पे अब जो भी प्लांट को ऑक्सीजन की ज़रूरत है या फिर जो भी प्लांट कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज़ करता है वो उसे डायरेक्ट एनवायरनमेंट के साथ एक्सचेंज करनी पड़ती हैं, because यहाँ पे फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस स्टॉप हो गया है जो कि उसको ऑक्सीजन प्रोवाइड कर सके या फिर उससे कार्बन डाइऑक्साइड को हासिल कर सके। So whatever the leaf needs like oxygen and carbon dioxide को रिलीज़ करना, वो सारा वो अपनी डायरेक्ट एनवायरनमेंट के साथ अब लीफ जो है इंटरेक्शन में आ जाता है ड्यूरिंग the night time. During the day time leaf के अंदर ही दोनों चीज़ें ज़रूरत की मौजूद हैं, चाहे ऑक्सीजन की बात है चाहे कार्बन डाइऑक्साइड की बात है। इसीलिए रात के टाइम में जो पूरा प्रोसेस है वो डिफरेंट हो जाएगा, क्योंकि रात के टाइम में प्लांट को या लीफ को इन्वायरमेंट के साथ इंटरेक्ट करना पड़ता है, उसके साथ गैसेस को एक्सचेंज करना पड़ता है। ये पहली बात हो गई स्टोमेटा की, जो कि मैंने आपको फिगर भी बता दी है कि प्लांट्स के अंदर किस तरह से स्टोमेटा इनके लीफ के अंदर प्रेजेंट होता है, जो कि इनको Gaseous Exchange में हेल्प करता है। सो उम्मीद है आपको यहाँ तक आज के लेक्चर की समझ आई हो। अगर यहाँ तक कोई भी प्रॉब्लम है तो you can discuss with me in the comment section. I am here to help you out and see you soon in my next video. Till then, Allah Hafiz.